आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Nifty Bank Nifty के बारे में और HDFC BANK के बारे में कि क्या हुआ, कैसे हुआ। और कल हमने डिस्कस किया था Nifty Bank Nifty में पिछले ही कुछ दिनों से हम डिस्कस कर रहे हैं कि भाई विक्स इतना लो है, विक्स इतना लो है, वॉलेटिलिटी बढ़ेगी। लास्ट वीक हमने ट्रेड ऑप्शंस दिए थे कि भाई लास्ट ट्यूसडे को कि आप इस एक्सपायरी के यानी कल का जो एक्सपायरी हुआ उसका आप एट द मनी स्ट्रैडल बनाइए, अच्छा बेनिफिट हुआ। कल क्लोजिंग में भी मैंने आपको एक ऑप्शन का स्ट्रैटेजी दिया था कि आप 17,250 का कॉल पुट दोनों 170 से 175 रुपये के बीच में मिल रहा है। आज मॉर्निंग में भी वो सेम चीज़ आपको 175 से 180 रुपीज़ के मिल रही थी। क्लोज होते होते उसने 210 को पार कर दिया है। रिस्क फ्री आपको 30 पॉइंट्स का गेन हुआ है पर लॉट पे। अगर मैं बात करूँ, अगर किसी ने समझिए 10 लॉट में काम किया है तो उसको 30 पॉइंट का पर लॉट पे गेन होता हुआ देखने को मिला है। तो यानी करीब करीब 300 पॉइंट का गेन हो चुका है अगर मैं ओवरऑल अक्यूमुलेट करके बात करूँ तो। तो ऐसी स्ट्रैटेजी जब भी विक्स आपको 12 के नीचे मिले, कंटिन्यू बेसिस पे week on week week on week आप स्ट्रैडल बनाइए। विक्स जब आपका 16 के ऊपर सस्टेन कर जाए, 16-17 के ऊपर सस्टेन कर जाए, तब आप धीरे धीरे वो स्ट्रैडल बनाना छोड़ सकते हैं। तो जब भी विक्स आपका 11-12 के आसपास हो, वीक ऑन वीक आपको खाली स्ट्रैडल बनाना है और कुछ नहीं करना है। एक दो वीक उसमें ऐसे आएंगे, अगर समझिए वो दस वीक विक्स 12 के नीचे रहता है, उसमें एक दो वीक ऐसे आएंगे कि समझिए आपने 120 पॉइंट का प्रीमियम पे किया या 150 पॉइंट का प्रीमियम पे किया पर लॉट, दोनों साइड का कंबाइंड, तो आपका वो पैसा चला गया, यानी करीब करीब आपका 280, 260, 200, 300 रुपये का प्रीमियम चला गया। लेकिन ऐसा भी होगा कि 10 में से 7 वीक ऐसे निकलेंगे कि आपका 150 का प्रीमियम 300, 400 तक भी चला जाएगा। इस तरीके से आपको एक मोमेंटम आता हुआ देखने को मिलेगा। वन ऑफ द मोमेंटम आज आता हुआ देखने को मिला। आज प्योरली जो भी हुआ वो न्यूज़ बेस्ड था, इसमें हम ये नहीं कहेंगे कि हमने कहा था बेच दो, सेल कर दो, ऐसा सब कोई कहने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि ना हमें पता था ना ही आपको पता था कि ऐसा कुछ न्यूज़ आएगा। प्योर एंड प्योर HDFC को लेके कुछ न्यूज़ आए कि मैक्वायरी है या कोई एक इंडेक्स बनाती है बाहर की फॉरेन कंपनी, MSCI है मेरे ख्याल से, जो एक इंडेक्स बनाती है अपना, उसके अंदर जो इसका वेटेज था 1 की जगह 0.5 ऐसा कुछ किया गया है, जिसकी वजह से कुछ आउटफ्लो हुआ है फंड का। तो फंड आउटफ्लो की वजह से आपके शेयर में बिकवाली आई है। अभी तक फंड आउटफ्लो आज हुआ नहीं है, ऐसा नहीं कि आज उन्होंने अनाउंस कर दिया और आज उन्होंने माल बेच दिया। न्यूज़ के ऊपर एक रिएक्शन आया है, उस रिएक्शन के बेसिस के ऊपर आपको एक ट्रेड होता हुआ देखने को मिला है। अब हम बात करते हैं मंडे के लिए क्या हो सकता है। डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है, डिस्क्लेमर पढ़ लीजिए। डिस्क्लेमर पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। वीडियो को एक बार पॉज करके पढ़ लीजिएगा, लेकिन पढ़ ज़रूर लीजिएगा। उसी के साथ साथ अभी तक आपने चैनल को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर सकते हैं। अब बात करें HDFC पे भी मैं आऊँगा, उससे पहले हम बात करते हैं Nifty की ट्रेड की। Nifty का अगर हम अब बात करें, Nifty के अंदर एक अच्छा जोन अगर मैं बात करूँ ट्रेडिंग के लिए जो अब निकल के आएगा, वो करीब करीब निकल के आएगा ये आपका 18,040। ये लेवल अगर ब्रेक हो, अगेन ये पिछले एक दो दिन पहले भी हमने एक ट्रेड शेयर किया था, क्या शेयर किया था, एक ही ट्रेड करना, ज़्यादा करना नहीं, या तो ऊपर का या तो नीचे का करना होगा काम तो कर देगा। लास्ट दो दिन में हुआ क्या है, आपको दिख तो रहा होगा कि Nifty ने कुछ किया नहीं, जिधर आपका लास्ट प्रीवियस कल का दिन ओपन हुआ जहाँ पर जाके क्लोज हुआ, परसों का दिन इनफैक्ट मैं कहूँगा ओपन हुआ या कल का दिन जहाँ पे ओपन हुआ, आज वहीं पे मार्केट ने क्लोज कर दिया। तो आपको क्लोज ऑन क्लोज बेसिस तो नहीं दिख रहा है कि भाई बहुत कुछ बड़ा तगड़ा हो चुका है, लेकिन अगर आप ओवरऑल देखोगे, चार्टिकली देखोगे तो Nifty ने एक रेंज में कंसोलिडेट कर लिया, एक रेंज क्रिएट कर दी है। जो भी थोड़ा टेक्निकल जानता है करता है उनके लिए एक चीज़ क्लियरली दिख रही होगी, मार्केट एक रेंज डिफाइन कर दी है। वो रेंज कहाँ से निकल के आ रही है, वो रेंज निकल के आ रही है आपकी 18,180 200 से लेके 18,040 की। इस जोन के अंदर Nifty कहीं ना कहीं कंसोलिडेट कर रहा है। इसके ऊपर आज भी Nifty निकला, फेक ब्रेकआउट हुआ, नीचे आया। कल एक फेक ब्रेकआउट शॉर्ट कवरिंग की वजह से नीचे आया, अगेन ऊपर जाने की कोशिश किया, वहीं पे रेसिस्टेंस लिया, नीचे आया। तो 180 से 200 का जो जोन है Nifty का, वो कहीं ना कहीं आपको एक रेजिस्टेंस वाला जोन देखने को मिल रहा है। नीचे की बाजू में बात करूँ, 18,040 एक सपोर्ट जोन है। सिंपल सपोर्ट के आसपास मंडे को मैं बात करूँ तो ही ट्रेड प्लान करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। पहला ट्रेड आपका होना चाहिए अगर मार्केट फ्लैट खुले या गैप अप खुले, क्या खुले, फ्लैट खुले या पॉजिटिव गैप अप खुले। एंड अगर आपको Nifty 18,040 से लेके 18,000 की रेंज के बीच में, इस 40 पॉइंट की रेंज के बीच में अगर आपको Nifty कहीं पर भी सपोर्ट लेता हुआ देखने को मिले, सपोर्ट इन सेंस मार्केट अगर फ्लैट खुलता है, नीचे जाता है, यहाँ से एक रिकवरी बनाता है और ओपनिंग प्राइस को ब्रेक करके ऊपर जाने की कोशिश करता है, तब आप ट्रेड लोगे day low as a stop loss. Market gap up खुला, गैप अप खुलने के बाद रेजिस्टेंस लिया, नीचे आया, सपोर्ट क्रिएट कर रहा है, एक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म कर रहा है या एक नीचे एक आपको रिवर्सल कैंडल फॉर्म करता हुआ देखने को मिल रहा है 5 मिनट चार्ट के ऊपर, तब आप एक बाय ट्रेड इनिशिएट कर सकते हो। सेकेंड ट्रेड, अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो, अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो दो कंडीशन, पहला फ्लैट या पॉजिटिव खुलेगा तो आप सपोर्ट पे बाय करने की कोशिश करोगे क्योंकि ये एक सपोर्ट जोन है। गैप डाउन ही खुल गया, 18,000 के नीचे ही मार्केट खुल गया, अगेन फर्स्ट 15 मिनट कैंडल अगर 50 पॉइंट से कम की बन रही है, 30 पॉइंट से 35 पॉइंट के बीच की अगर एक प्रिसाइज कैंडल बन रही है, first 15 minute candle red candle बन रही है, उसका हाई या उसका 50% as a stop loss closing basis पे ले सकते हो इमीडिएट नेक्स्ट कैंडल का। एंड टारगेट कितना होगा, मिनिमम 1:2, 1:3।
दोनों criteria simple as simple as clear. VIX में एक ब्रेकआउट हुआ है। विक्स का अगर हम चार्ट देखें तो काफ़ी दिन हो गए हमने विक्स का चार्ट नहीं देखा, तो let's check the VIX chart also. VIX का भी अगर हम चार्ट देखें तो विक्स के चार्ट में भी अराउंड अराउंड विक्स एक रेजिस्टेंस लेवल पे मैं कहूँगा कि ब्रेकआउट और रेजिस्टेंस लेवल के आसपास है। विक्स के अंदर एक आपको ब्रेकआउट मिलेगा करीब करीब अगर ये 1250 के ऊपर क्लोज कर दे, 1250 के ऊपर विक्स निकल जाए, उसके ऊपर सस्टेन कर जाए, तो विक्स आपको एक अच्छा वाला ब्रेकआउट दे देगा उस पॉइंट ऑफ टाइम पे। एंड उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपका Nifty भी 18,000 के नीचे आ चुका होगा, तब आप एक ट्रेड ले सकते हो। One is to two, one is to three का ही लेना, उससे ज़्यादा का लेना मत, क्योंकि फिर बाउंस आने के चांसेस बन जाएंगे। फ्लैट खुले या गैप अप खुले तो आपके पास स्ट्रैटेजी है Nifty के अंदर क्या करना है। अभी एक जोन बन गया है 18,040 से लेकर 18,200। लेट्स सी, सपोर्ट पे हम बाय करने की कोशिश करेंगे। कंडीशंस फ्लैट नहीं तो गैप अप, बेचेंगे तभी अगर मार्केट गैप डाउन खुले एंड फर्स्ट 15 मिनट उस गैप को सस्टेन करें। ऐसा नहीं कि गैप डाउन खुला जैसे आज खुला एंड चल पड़ा ऊपर, तब हम बेचने वाले नहीं हैं। गैप डाउन खोले, 15 मिनट सस्टेन करे उसी के नीचे, एंड then अगर वो कंटिन्यू करता है 50% will be your stop loss and then you will continue for one is to two, one is to three risk reward ratio trade. Now if you talk about Nifty bank, तो Nifty बैंक की भी हम डिस्कस कर लेते हैं and then will come on to H D F C, H D F C twins. Bank Nifty की बात करें कंपेरेटिव टू Nifty, Nifty एक मिनट मैंने सेव किया कि नहीं, लेट मी चेक Nifty का pattern. Let's open Nifty first, let's check कि Nifty का पैटर्न सेव हुआ है कि नहीं। कंपेरेटिवली बात करूं Nifty से ज़्यादा वीक अब Bank Nifty हो चुका है। Nifty से पहले ज़्यादा स्ट्रॉन्ग Bank Nifty था, अब अगेन Nifty से ज़्यादा वीक आज Bank Nifty हो चुका है। ऑब्वियसली बात है क्योंकि Bank Nifty को लेकर ही अपडेट आया था, मतलब ओवरऑल बैंकिंग सेक्टर को लेकर ही एक अपडेट आया था, तो उस केस के अंदर Bank Nifty को तो काम करना ही था। जिस तरीके से आज काम किया है, हज़ार पॉइंट का फॉल आपको Bank Nifty में आता हुआ देखने को मिला है। तो let me open the chart. Okay, now let's talk about Nifty bank. ये रहा Nifty बैंक का चार्ट। Nifty बैंक की बात करें तो Nifty बैंक ने 15 मिनट के अंदर एक अपना 200 डे ईएमए को ब्रेक किया है। अभी स्लाइटली अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सा शॉर्टर टाइम फ्रेम पे ओवरसोल्ड हो चुका है, क्योंकि हज़ार पॉइंट Nifty Bank Nifty गिरता है, कभी भी Nifty Bank Nifty गिरता है हज़ार पॉइंट, हज़ार से 1200 पॉइंट के बाद एक 100 से 200 पॉइंट का मिनिमम बाउंस आता है। अगर आप पास्ट में भी जाकर देखोगे कंटिन्यू सिंगल डे में अगर Nifty बैंक हज़ार से 1200 पॉइंट के बीच में गिरा है तो एक 200 से 300 पॉइंट का आपको बाउंस बैक भी आता हुआ देखने को मिला है। बाउंस बैक किन लेवल से आ सकता है, कहाँ से आ सकता है? अगर Bank Nifty में बाउंस बैक प्ले करना है किसी को एक प्रिसाइसली, तो भी अगर रिस्क फ्री अगर काम करना है Bank Nifty के अंदर, तो वो एक अच्छा बाउंस का लेवल बनेगा आपका 42,000 42,300 के आसपास एक अच्छा बाउंस का लेवल बनेगा, जहाँ पर आप बाय करने के लिए सोच सकते हो, जहाँ पर आप एक अच्छी वाली बाइंग भी चाहो तो कर सकते हो। इमीडिएट शॉर्ट टर्म अगर मैं बात करूँ कि भाई इमीडिएट इमीडिएट अगर हम बाउंस का बात करें तो इन जिन लेवल्स पे अभी Bank Nifty खड़ा है, यही लेवल Bank Nifty के लिए बाउंस के लेवल है। 42,600 एक अच्छा बाउंस का लेवल है। लेकिन अगर आपको मंडे को Bank Nifty फ्लैट खोलने के बाद या गैप अप खोलने के बाद नीचे आए एंड 42,300 के आसपास मिले, वहाँ पे कंसोलिडेट करे, कुछ पैटर्न फॉर्मेशन करे, तो वहाँ पर एक बाउंस के लिए आप चाहो तो प्ले कर सकते हो। सेल आप कब करोगे? सेल आप तभी करोगे जब आप 42,000 ब्रेक होगा तो ही। 42,000 ब्रेक होने के पहले नहीं। यहाँ से 500-600 पॉइंट और करेक्ट कर जाए, करेक्ट करने दो, क्योंकि एक अच्छा ये जो जोन है ना Bank Nifty का, ये एक अच्छा सपोर्ट जोन है। यहाँ पर Bank Nifty ने लास्ट वीक भी अगर मैं बात करूँ तो करीब करीब 3 से 4 दिन Bank Nifty ने इस, इस रेंज के अंदर कहीं ना कहीं कंसोलिडेट किया। तो ये जो जोन है, 4 दिन जब Bank Nifty इस जोन में काम किया है, इमीडिएट सिंगल कैंडल में उसको ब्रेक कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, हालांकि मोमेंटम में निकल सकता है, लेकिन अगर ये निकलता है 42,000 एक बार निकलता है, ब्रेक करता है नीचे की बाजू, तो फिर Bank Nifty के अंदर एक अच्छा जोन निकल जाएगा, 41,500 तक Bank Nifty आ सकता है। फिर आपके लिए एक अच्छा 500 पॉइंट का अगेन जगह निकल के आ जाएगा। उसके पहले एक अच्छा सपोर्ट जोन है, इस जोन के आसपास से कहीं ना कहीं बाउंस आने की कोशिश कर सकता है। सेम Nifty वाली स्ट्रैटेजी, गैप अप खुले, फ्लैट खुले, देन आप सपोर्ट्स पे बाय करने की कोशिश कीजिएगा। गैप डाउन खुलता है 42,300 के नीचे ही मार्केट खुलता है एंड फर्स्ट 15 मिनट अगर सस्टेन कर जाता है तो 42,000 तक का एक छोटा ट्रेड आप ले सकते हो एंड 42,000 अगर ब्रेक करे तो आप उसको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड करना चाहो तो कर सकते हो। जिन्होंने स्ट्रैडल बनाया है Nifty के अंदर या Bank Nifty के अंदर, जैसा कल हमने डिस्कस किया था, तो वो अपना स्ट्रैडल को होल्ड कर सकते हैं। अब बस ये ध्यान रखिएगा कि अब वो स्ट्रैडल को लॉस में मत आने दीजिएगा, उसका जो स्टॉप लॉस होना चाहिए आपका at cost stop stop loss हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर अभी क्योंकि मार्केट ने एक अच्छा अच्छा मूव दे दिया है तो अगर मार्केट चाहे तो एक आध दो दिन कंसोलिडेट भी कर सकता है, और अगर एक आध दो दिन कंसोलिडेट करता है मार्केट तो फिर आपका वो स्ट्रैडल के अंदर अगेन आपका वो कॉस्ट के नीचे जाने की कोशिश हो सकती है। तो बेस्ट केस यही होगा कि अगर स्ट्रैडल बनाया है थोड़ा सा ट्रेल कर लीजिए, या तो एट कॉस्ट आप चाहो तो उसको स्टॉप लॉस लगा के होल्ड कर सकते हो। HDFC में अगर मैं बात करूँ, HDFC के अंदर पिछले पूरे एक महीना अगर मैं बात करूँ, पूरा अप्रैल और थोड़ा सा मार्च, पूरा मार्च अप्रैल में जितना HDFC BANK चलने की कोशिश किया उसका ऑलमोस्ट HDFC BANK ने गिव अप कर दिया। अब HDFC BANK के लिए एक ही लेवल निकल के आएगा, वो है 1617 का लेवल। 1617 का लेवल अगर HDFC BANK break करता है देन उसके लिए जो नेक्स्ट लेवल निकल के आएगा वो सीधा 1560 1570 के बीच में ही आएगा। तो अगर HDFC BANK को सपोर्ट लेना है तो यहाँ से 10 पॉइंट का मैक्सिमम पेन है, वो मंडे को फ्लैट खुल के नीचे जाने की कोशिश करे या गैप अप खुल के नीचे जाने की कोशिश करे, अगर सपोर्ट लेवे।
चल सकता है। लेकिन HDFC BANK के अंदर अगेन जो खाली स्पेस निकल के आ रही है वो 10 पॉइंट की ही निकल के आ रही है, 10 रुपये की ही स्पेस निकल के आ रही है। तो अगर HDFC BANK सोलह सौ सोलह, सोलह सौ पंद्रह के आसपास कोई सपोर्ट फॉर्मेशन करे तो ध्यान रखिएगा, फिर Nifty Bank Nifty भी एक सपोर्ट फॉर्मेशन कर सकते हैं, अगेन ऊपर जाने की कोशिश कर सकते हैं। फ्रेश मंदी अब 1616 को ब्रेक करेगी, 1615 को ब्रेक करके अगर क्लोज करे तो 1560, 1570 तक के लिए HDFC BANK के अंदर जगह निकल सकती है। उसी केस में अगर मैं HDFC की भी बात करूँ तो HDFC में भी सेम ही काम होता देखने को मिला। पिछले पूरे एक डेढ़ महीने की उसने अपनी तेज़ी को गंवा दिया है। HDFC BANK के लिए नीचे की बाजू अगर मैं बात करूँ तो सपोर्ट निकल के आ रहा है वो 2650। तो HDFC के अंदर अभी भी थोड़ा सा स्कोप है, HDFC BANK के कंपैरिजन में अभी भी HDFC के अंदर हल्का सा स्कोप निकल के आ रहा है। तो अगर 2650 के आसपास, 2660, 2650 के आसपास अगर कोई सपोर्ट लेवे HDFC BANK तो HDFC, तो वहाँ से एक बाउंस आने की कोशिश हो सकती है। फ्रेश तेजी अब 2650 के नीचे ही आएगी। 2650 अगर ब्रेक करे तो फिर आपको 2570, 2550, 100 रुपये की और जगह निकलती हुई देखने को मिल सकती है। फेडरल बैंक का भी कुछ लोगों का मेरे को कमेंट आया था आज क्या हो गया, तो भाई रिजल्ट आया पूरा 2023 के अंदर जितना कंसोलिडेट करके फेडरल बैंक अपने हाईएस्ट पॉइंट पे आज गया और वहीं से एक टक करके बहुत तेज़ करेक्शन आती हुई देखने को मिली। और जिस तरीके का पैटर्न फॉर्म हो रहा है, थोड़ा सा रिस्क की ज़्यादा लग रहा है मुझे अब Nifty, Bank Nifty को देखते हुए, स्टॉक्स को देखते हुए, जिस तरीके के लार्ज कैप के अंदर पैटर्न फॉर्मेशन हुए हैं, खास करके कुछ बैंकिंग के अंदर, कि एकदम हाई से पिछला जो रेजिस्टेंस था, एकदम Bank Nifty भी अपने जो प्रीवियस ऑल टाइम हाई थे उससे 500 पॉइंट दूर था। काफ़ी सारे Bank Nifty के स्टॉक्स थे जो अपने ऑल टाइम हाई से एक एक दो दो तीन तीन परसेंट दूर थे। वहाँ से जो एक शार्प करेक्शन आया है वो कुछ इंडिकेट कर रहा है कि भाई ऊपर के लेवल्स पे इतना ईजी नहीं हो रहा है उनको काट पाना। तो अब एच फेडरल बैंक के अंदर फ्रेश ट्रेडिंग व्यू या इन्वेस्टिंग व्यू 130, 135, 140 के ऊपर ही निकालिएगा, 140 के ऊपर ही काम कीजिएगा, उसके पहले काम करना नहीं है। और ये फेडरल बैंक तो पूरी तरीके से एक फॉलिंग नाइफ का पैटर्न बनाया है, तो इसमें तो आप सपोर्ट पे बाय करने की भी मत सोचिएगा, क्योंकि जिस तरीके से गिरा है लगता नहीं है रुकना चाहिए। अगर रुकना है तो यही लेवल है 122, 123, यही लेवल है जहाँ पर रुकना चाहिए। यहाँ पर नहीं रुकेगा तो एक लंबा वन एक सौ दस, एक सौ ग्यारह तक के लिए लेवल्स के लिए भी वो जा सकता है। तो फेडरल बैंक से थोड़ा सा दूर रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा हो सकता है। धन्यवाद।